प्यारे बच्चों, आपके स्क्रीन पर हिंदी लोकवाणी नौवीं कक्षा का पाठ नंबर सात, जिसका नाम है छोटा जादूगर, इसका स्वाध्याय यानी प्रश्नोत्तर आपके सामने हम एक्सप्लेन कर रहे हैं। हम आपको इसे उर्दू और हिंदी दोनों में एक्सप्लेन करेंगे। तो बच्चों ध्यान से देखिएगा, बहुत छोटा सा वीडियो है और अगर आप इसको सही ढंग से समझ लेते हैं तो यकीनन इस पाठ के जो स्वाध्याय हैं वो आप तैयार कर लेंगे। आइए देखते हैं इसका पहला प्रश्न क्या है। तो पहला प्रश्न है नंबर एक, विधानों को सही करके लिखिए। मतलब यह है कि आपको ताश के सब पत्ते पीले हो गए थे, ये गलत लिखा हुआ है। इसका सही जवाब क्या है देखते हैं। ताश के सब पत्ते लाल हो गए थे, ये पीले को बदलकर आपको क्या कर देना है, लाल। मतलब आप अपने जहन में लाल और पीले को अगर बिठा लें तो इसका जवाब आपको याद हो गया। ये पूरा वाक्य आपको दोबारा लिखना पड़ेगा, सिर्फ लाल लिखने से काम नहीं चलेगा। ख मतलब पहले का दूसरा प्रश्न है, खेल हो जाने पर चीजें बटोर कर उसने भीड़ में मुझे देखा। इसमें क्या गलती हुई है, आइए देखते हैं। देखिए बच्चों, जहां चीजें हैं वहां पर क्या लिखा हुआ है, पैसा। खेल हो जाने पर पैसा बटोर कर उसने भीड़ में मुझे देखा। ये प्रश्न एक हो गया। अब हम प्रश्न नंबर दो देखते हैं। प्रश्न नंबर दो में संजाल पूर्ण कीजिए। ये ट्री डायग्राम है, वेब डायग्राम है, हम इसको पूर्ण करेंगे। यहाँ पूछा गया है कार्निवल में खड़े लड़के की विशेषताएं क्या हैं। आइए देखते हैं। पहली विशेषता, ताश का खेल दिखाने वाला। ठीक है, ये विशेषता थी, वो लड़का जो कार्निवल में खड़ा था वो ताश का खेल दिखाने वाला था। उसके बाद दूसरी और विशेषता उसकी यह है, दूसरी खूबी यह है कि वो धैर्यशील था, मतलब उसके अंदर सब्र का मादा बहुत ज्यादा था। उसके बाद स्वावलंबी वृत्ति का था, मतलब मतलब ये हुआ वो खुददार टाइप का था, किसी के आगे हाथ फैलाकर भीख मांगना, मदद मांगना उसकी आदत नहीं थी।
और आखिरी विशेषता उस लड़के की यह है कि वो आकर्षक था, मतलब उसके स्वभाव में एक दिलकश अंदाज था और वो लोगों को अपनी तरफ आकर्षित करता था, लोग उसकी तरफ अट्रैक्ट होते थे। तो बच्चों, ये संजाल आप लोग पूर्ण करने की प्रैक्टिस कर लीजिए। आप कहाँ मिस्टेक करोगे? पहली बात तो ये है कि ये आंसर्स आप याद कर लो, इसको जहन में बिठा लो और उसके बाद इसको लिखने का तरीका भी सीख लो। उसके बाद हम प्रश्न नंबर तीन की तरफ चलते हैं। बच्चों, प्रश्न नंबर तीन, CHHOTA JADOOGAR कहानी में आए हुए पात्र। मतलब क्या है कि जो छोटा जादूगर है उसमें कितने पात्र आए हैं, कितने कैरेक्टर्स आए हैं, कितने रोल आए हैं, ये जो कहानी है उसमें कितने लोगों ने पार्टिसिपेट किया है। आइए देखते हैं। नंबर एक लेखक, नंबर दो छोटा जादूगर, नंबर तीन श्रीमती जी और नंबर चार माँ। तो बच्चों, आपने देखा कि लेखक, छोटा जादूगर, माँ और श्रीमती जी, ये चार कैरेक्टर हैं जो छोटा जादूगर कहानी में इनका डायलॉग, इनकी बातचीत होती है या इनके बारे में पढ़ा जाता है। तो ये सवाल नंबर तीन था। अब हम सवाल नंबर नेक्स्ट की तरफ आगे बढ़ते हैं जो सवाल नंबर चार होगा। सवाल नंबर चार में पूछा गया है पात्र शब्द के दो अर्थ। पात्र का मतलब क्या होता है? पात्र के दो मीनिंग क्या होते हैं? पहली मीनिंग है नाटक का अभिनेता, मतलब किसी कहानी में, किसी नाटक में काम करने वाला कैरेक्टर जो किरदार निभाता है, जो एक्टर होता है, उसको अभिनेता कहते हैं। और उसके बाद जो दूसरा मतलब पात्र का होता है वो है बर्तन, जिसे आप जानते हो। तो इसकी पढ़ने की भी प्रैक्टिस आप कर लीजिए ताकि, और लिखने की प्रैक्टिस कर लीजिए ताकि आपकी लिखावट में कोई गलती ना हो। आइए हम अगला प्रश्न देखते हैं। बच्चों, अगला प्रश्न है भाषा बिंदु का। इसमें लिखा हुआ रिक्त स्थानों की पूर्ति अव्यय शब्दों से कीजिए और नया वाक्य बनाइए। बच्चों, अव्यय की जानकारी आपको पहले से होगी और अगर नहीं है तो हम आपके लिए अव्ययों पर भी एक वीडियो बनाएंगे, जरूर देख लेना। अव्यय कुछ शब्दों को कहते हैं, कुछ खास शब्दों को कहते हैं, उन्हीं शब्दों से आज हमें फिल इन द ब्लैंक करना है। पहला सवाल, जहां एक लड़का डैश देख रहा था। बच्चों बता सकते हो, अंदाजा लगा सकते हो, गेस कर सकते हो यहाँ पे क्या आ सकता है? तो आप गेस कीजिए और देखते हैं कि आपका आंसर कितना दुरुस्त है। आपका आंसर होना चाहिए चुपचाप। जहां एक लड़का चुपचाप देख रहा था। आपको अपने कॉपी में ये पूरा जुमला, पूरा वाक्य दोबारा लिखना है, मतलब सिर्फ चुपचाप नहीं लिखना है, पूरा सही ढंग से लिखना है। दूसरा प्रश्न देखते हैं, मैं उसकी डैश ना जाने क्यों आकर्षित हुआ। यहां पे क्या आ सकता है बच्चों? और, मैं उसकी ओर ना जाने क्यों आकर्षित हुआ। तीसरा प्रश्न देखते हैं, डैश मैं सच कहता हूं बापूजी। क्या आएगा बच्चों? गेस करो और देखो। हाँ, मैं सच कहता हूं बापूजी। चौथा प्रश्न, इसमें दो प्रश्न के दो रिक्त स्थानों की पूर्ति है। पहला, किसी डैश किसी ने डैश के हिंडोले से पुकारा। यहां पहले में आएगा अकस्मात, यानी अचानक किसी ने ऊपर के हिंडोले से पुकारा। पांचवा प्रश्न, मैं डैश बुलाए भी कहीं जा पहुंचता हूं। क्या होगा? बिना बुलाए, मैं बिना बुलाए भी कहीं जा पहुंचता हूं। छठा सवाल, लेखकों डैश वक्ताओं की ना जाने क्या दुर्दशा होती। यहां पर बच्चों आएगा और, लेखकों और वक्ताओं की ना जाने क्या दुर्दशा होती। सातवां प्रश्न, सातवें प्रश्न में डैश क्या बात, तो डैश में क्या आएगा बच्चों? बहुत से बच्चे इसका अंदाजा लगा सकते हैं, आइए देखते हैं। वाह वाह क्या बात। और अब आखिरी प्रश्न, वह बाजार गया क्योंकि उसे किताब खरीदनी थी। तो बच्चों इस तरह से आपने देखा कुल आठ सवाल हैं आपके पास और इन आठ सवालों में आपके लिए कुछ न कुछ रिक्त स्थान दिए गए थे। उन रिक्त स्थानों की पूर्ति करके आपको दोबारा ये वाक्य लिखना था जो मैंने बता दिया। आप इसे अपनी कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए। तो बच्चों उम्मीद है कि आपको यह स्वाध्याय समझ में आया होगा। एक बार और देख लीजिएगा ताकि आपके जहन में पूरी तरह से बैठ जाए। बहुत ही जल्द हम आ, इसके और वीडियोस अपलोड करने वाले हैं। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है ये चैनल तो आप फौरन सब्सक्राइब कर लें ताकि वक्त पर ताकि वक्त पर ये वीडियो मिल सके।